हेलो फ्रेंड, मैं आकाश मैं आप सबका वेलकम करता हूँ अपने garden channel plant Caregiver में। आज मैं उन प्लांट्स के बारे में बात करूँगा जो कि बहुत तेज़ी से डिवाइड होते हैं, यानी कि वो प्लांट्स जो कुछ ही समय में एक से दो, दो से तीन बन जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट का पहला प्लांट है कैना लिली। ये एक ब्यूटीफुल समर flowering plant है। ये पूरे समर फ्लावरिंग करता रहता है। इसका अगर आप एक प्लांट ले आते हैं तो ये कुछ ही समय में पूरे पॉट को कवर कर लेता है, जिसको डिवाइड करके आप इसके एक से अधिक पॉट्स बना सकते हैं। इस लिस्ट का दूसरा प्लांट है पेंसिल कैक्टस। ये कैक्टस की वैरायटी होती है, लेकिन दूसरे कैक्टस की तरह इसमें थॉर्न यानी कि कांटे नहीं होते हैं। इसे कटिंग से ग्रो करना काफ़ी आसान होता है। ये पूरे सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है। इसे कटिंग से ग्रो करना काफ़ी आसान होता है। तो चलिए देखते हैं इसे कटिंग से कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मैंने एक और पॉट में लगाया है। इससे मैं एक कटिंग ले रहा हूँ। तो देखिए, मैं छोटी सी कटिंग ले रहा हूँ। इसकी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी कटिंग को आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने एक कटिंग ले लिया है। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस मिट्टी में इसे अच्छी तरह से दबा देना है और पानी थोड़ा ही देना है। ओवर वाटरिंग नहीं करना है, नहीं तो ये गल जाएगा। और ये अपराजिता, ये एक ब्यूटीफुल समर फ्लावरिंग वाइन है। ये पूरे सालों साल आपके गार्डन में बनी रहती है, लेकिन ये फ्लावरिंग केवल समर्स में ही करता है। इसके फ्लावर खिलने के बाद इसमें सीड्स बनते हैं, जिसके ज़रिए आप इस प्लांट को बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये अपराजिता की फलियां हैं। अपराजिता के फूल ख़त्म होने के बाद ये फलियां बनती हैं, जिनके अंदर सीड्स रहते हैं, जिनके ज़रिए आप अपराजिता प्लांट्स को बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये अपराजिता की फलियां हैं, बीज हैं। इनको अब मिट्टी में इस तरह से डाल दीजिए और मिट्टी से थोड़ा सा कवर कर लीजिए। जब ये बेबी प्लांट्स थोड़े बड़े हो जाते हैं तो अगर आप इसको किसी चीज़ का सहारा दे देते हैं तो ये बहुत ही तेज़ी से बढ़ते हैं। यह है स्नेक प्लांट। ये एक best indoor air purifier plant होता है। ये बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होता है। ये खुद ब खुद डिवाइड हो जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें काफ़ी बेबी प्लांट्स निकले हुए हैं। इसके अलावा अगर आप इसकी एक पत्ती को दो तीन पीस में काट कर मिट्टी में दबा देते हैं तो कुछ ही समय में उसमें से बेबी प्लांट्स निकल आते हैं। यह है फोर ओ क्लॉक। ये एक बेस्ट समर flowering plant है। इसके फ्लावर शाम को खिलते हैं और लगभग सुबह छः बजे तक रहते हैं। इसके फ्लावर ख़त्म होने के बाद इसमें सीड्स बनते हैं, जिसके ज़रिए आप इस प्लांट को काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये अभी हरा सीड है। सूखने के बाद ये इस तरीके का हो जाता है, जिसके ज़रिए आप इस प्लांट को काफ़ी आसानी इन सीड्स की सहायता से आप इस प्लांट को काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं।
सिंगोनियम, ये एक best indoor air purifier plant है। इसे आप छोटे से छोटे और बड़े से बड़े पॉट में लगा सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें काफ़ी बेबी प्लांट्स निकले हुए हैं। इसे सेपरेट करके भी आप इसे दूसरे पॉट में ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा ये जब प्लांट काफ़ी बड़ा हो जाता है तो उसमें एरियल रूट्स आ जाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, इसमें काफ़ी एरियल रूट्स आए हुए हैं। तो इसे आप काट कर भी, इसकी कटिंग से भी आप इसे, इस प्लांट को काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें भी काफ़ी बेबी प्लांट्स निकले हुए हैं। देसी विनका, ये भी एक बेस्ट समर flowering plant है। वैसे तो ये पूरे सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है, लेकिन ये फ्लावरिंग समर्स में काफ़ी अच्छी करता है। ये पूरे समर्स आपके गार्डन में फ्लावर ऐड करता रहता है। इसके फ्लावर ख़त्म होने के बाद इसमें सीड्स बनते हैं, जिसके ज़रिए आप इस प्लांट को काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसे कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये देसी विनका के सीड्स हैं। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस इसे मिट्टी में स्प्रिंकल कर देना है। कुछ ही समय में इसका रिजल्ट आपको दिखने लगेगा। इस लिस्ट का अगला प्लांट है रियो। ये काफ़ी सुंदर प्लांट होता है, ये हैंगिंग बास्केट में काफ़ी अच्छा लगता है। इसके अलावा आप इसे कटिंग से काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें कई सूट्स नीचे से निकलते रहते हैं। जब ये बड़े हो जाते हैं तो इसमें एरियल रूट्स आ जाते हैं, जिसके जिसके कारण आप इसे कटिंग से काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। मैक्सिकन पिटूनिया, ये एक ब्यूटीफुल समर flowering plant है। ये सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है, लेकिन ये फ्लावरिंग केवल समर्स में ही करता है। इसके फ्लावर खिलने के बाद इसमें सीड्स बनते हैं, जिसके ज़रिए आप इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस प्लांट को कटिंग से काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी ये छोटी सी कटिंग लीजिए, इतनी छोटी कटिंग लीजिए और इसे मिट्टी में दबा दीजिए। कुछ ही समय में इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाता है। कोलियस, ये एक पत्तों वाला प्लांट होता है। ये काफ़ी वेराइटीज़ और कलर्स में आता है। इसे कटिंग से आप काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये दोनों प्लांट मैंने कटिंग से ही ग्रो किए हैं। Purslane best summer flowering plant, इसे आप कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये काफ़ी कलर्स और वेराइटीज़ में आता है। ये काफ़ी कलर्स में आता है। इसकी आप छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी कटिंग को काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। ये पोर्चुलाका, इसे भी आप कटिंग से काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
Wandering Jew best hanging basket plant, इसे आप कटिंग से काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। Spider best indoor air purifier plant, इसे आप कटिंग से काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसमें समय समय पर रनर्स निकलते हैं, जिसके ज़रिए आप एक से अधिक प्लांट इसके बना सकते हैं।